तो लीजिए सुनिए आदर्श हिन्दू होटल का तेरहवां अध्याय, लेखक विभूतिभूषण बंदोपाध्याय। संक्रांति के अगले दिन साढ़े बारह बजे के लगभग वह कुसुम के घर न्योता खाने गया। बंशी ठाकुर से कहकर उस दिन जरा जल्दी होटल से बाहर निकल गया। कुसुम ग्वाल घर के नए चूल्हे पर अलग से गोभी की मसालेदार सब्जी बना रही है। केले के पत्ते पर थोड़ा सा बैगन भाजा और एक पतलौटी में चने की दाल है। सारा काम उसे शुद्धता से करना पड़ रहा है, इसलिए पतलौटी और केले के पत्ते का वगैरह का इंतजाम है। यह देखकर मन ही मन हंसते हुए हजारी ने सोचा, कुसुम का कारोबार देखो, रहता तो होटल में हूँ, वहां जाने कितनी छुआछूत हो जाती है, और यहाँ नहा धोकर धुला कपड़ा पहनकर गुरु ठाकुर की तरह जतन से खाना बनाने बैठी है। कुसुम जरा शर्मीली हंसी हंसकर बोली, ताऊ जी अभी हुआ नहीं है, थोड़ी देर है, लेकिन मैंने तरकारियां सब बना दी, आप सिर्फ बैठकर खाएंगे। हजारी, तुमने तरकारी क्यों बना दी? ऐसी बात तो तय नहीं हुई थी, मैं तुम्हारी बनाई तरकारी क्यों खाने लगा? ताऊ जी आप मुझे हरा नहीं सकेंगे, मैंने किसी तरकारी में नमक नहीं डाला और बिना नमक की चीज़ खाने में आपको क्या ऐतराज़ हो सकता है? मैंने सोचा जाने कितनी अबेर को आ, आकर आप तरकारी बनाने बैठेंगे, आपको बड़ी तकलीफ होगी, और पूरियां तलने में क्या झंझट है, देर तो तरकारी बनाने में ही होती है, इसी से मैंने नमक नहीं डाला। तुम भी खूब हो, अपने घर अलौनी तरकारी खिलाओगी? और क्या ग्वाले की बेटी होकर अपने हाथ की तरकारी खिलाकर मैं आपकी जात लूंगी? इसके लिए मुझे नरक में नहीं जाना होगा। हजारी हंसने लगा, बोला लाओ मैदा तब तक गूंथ लूं। सब ठीक है ताऊ जी, आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, ना हो आप लोहिया बनाकर पूरियां बेल दीजिए, गोभी होते ही चटनी बना दूंगी, उसके बाद गरम गरम पूरियां सेक कर। उसमें क्या है ताऊ जी, वह क्या है? शरीर पर पड़ी हुई चादर के अंदर से शाल पत्ते का एक दोना निकालते हुए हजारी थोड़ी दुविधा के साथ बोला, नए गुड़ का संदेश है थोड़ा सा, आज पहली तारीख को पिछले कई दिनों की तनख्वाह मिली है, तो मैंने यह सोचकर थोड़ी सी मिठाई। कुसुम ने नाराज होकर कहा, यह आपका बड़ा अन्याय है ताऊ जी, अभी तो आपको नौकरी की तनख्वाह मिली है, पैसा खर्च करके मेरे लिए संदेश खरीदे बिना आपका काम ना चलेगा। आपको सजा देने के लिए मैंने अपने यहाँ खाने को कहा था, नहीं यह तो आपका बड़ा बचपना है। हजारी ने अपराधी की तरह संकोच के साथ शाल पत्ते का दोना दरवाजे के पास रखते हुए कहा, बेटी क्या मेरी इच्छा नहीं होती तुम्हारे लिए कुछ लाऊं? बाप बेटी को कुछ खिलाता नहीं है क्या? हजारी का रंग ढंग देखकर कुसुम को हंसी आ गई, लेकिन हंसी को दबाकर उसने नाराजगी के ही स्वर में कहा, नहीं मैं बहुत नाराज हो गई, हाथ में पैसा आते ही खर्च करने के लिए सुरसुरी होने लगती है आपको। आप शायद बहुत बड़े आदमी हो गए हैं, उस महीने सात दिन काम करने की तनख्वाह मिली है कि एक रुपए का संदेश उठा लाए। हजारी अप्रतिम होकर चुपचाप बैठा रहा। आइए इधर इस आसन पर बैठकर लोइयां बना लीजिए।
माँ किसको इस तरह डांट रही है यह देखने के लिए जाने कहाँ से कुसुम के बच्चे जो ही सहन में आए। हजारी ने दोने में से थोड़ा थोड़ा संदेश निकालकर उन्हें देते हुए कहा, जाने दो, नाती नातिन तो पहले खा ले, बेटी खा चाहे ना खाए बाद में देखा जाएगा। फिर कुसुम की ओर घूमकर बोले, लो हाथ फैलाओ, इतना गुस्सा नहीं करते। कुसुम अपनी हंसी ना रोक सकी। उसने हंसते हुए कहा, मैं रांधती हुई खाऊंगी, क्यों अलग से खा लो? नहीं, क्यों? मैं बुढ़िया हो गई, भूख लगने से पहले प्रसाद पालूं क्यों? हजारी समझ गया कि जब तक वह नहीं खा लेगा कुसुम कुछ भी नहीं खाएगी। वह बिना कुछ बोले पूरी का मैदा लेकर बैठ गया। होटल खोलने के बारे में क्या किया? कुसुम ने पूछा। गोपाल घोष के तंबाकू की दुकान के पास वाले उस मकान का नौ रुपया किराया बतला रहे हैं। तुमने वह मकान देखा है? कुसुम खुश होकर बोली, कब खोल रहे हैं? अगले महीने। रुपए दोगी ना? धीरे बोलिए, कोई सुन लेगा। तुम्हारी सास कहाँ है? मैं बाहर नहीं जा सकी, इसी से दूध लेकर गई है, आ ही रही होगी। उसकी गठिया ठीक हो गई? मिर्चे का जंतर लेने के बाद से ठीक है। पहले तो कितने ही दिनों तक अपंग होकर पड़ी थी, अब उससे अच्छी है। आपके लिए चौका दूं? आप पूड़ियाँ तल लीजिए, गरम गरम दूंगी। हजारी खाने बैठा। कुसुम पास बैठकर कभी पूरी तरकारी देती हुई बोली, आप तरकारी में ज़्यादा नमक मिलाकर खाते हैं। खाना बहुत बढ़िया बना है बेटी, रहने दीजिए, आप जैसा कहाँ होगा। जिस दिन होटल खोलूंगा उस दिन अपने हाथ से बनाकर तुम्हें खिलाऊंगा। नहीं, यह सब मैं आपको करने नहीं दूंगी। सोच समझकर काम करना होगा। रुपए लेकर आप इस तरह उड़ा उड़ा देंगे, मैं कुछ नहीं करूंगा। तुम मुझे पहचानती नहीं हो। आप मेरे लिए एक भी पैसा खर्च नहीं करें, मैं कह ही देती हूँ, नहीं तो मैं सचमुच आपसे बोलचाल बंद कर दूंगी। पंद्रह दिन बाद हजारी घर में खर्च वर्च देने के लिए अपने गांव गया। तीसरे पहर हरी बाबू के घर की ओर जाकर देखा, हरी बाबू अपने बैठक खाने में दो अपरिचित भले मानसों के साथ बैठे बातचीत कर रहे हैं। उसे देखकर बोले, अरे हजारी बैठो, आओ, ये लोग कलकत्ता से अतसी को देखने के लिए आए हैं। तुम आ गए, अच्छा ही हुआ, आज रात यहीं खाना खाना। यानी कि अतसी का ब्याह हो रहा है। अगर इस बीच उसका ब्याह हो जाए और वह ससुराल चली जाए तो रुपए पैसों की बात पड़ी रह जाएगी। हजारी का दिल बैठ गया। आधे घंटे बाद हरी बाबू ने कहा, मैं जरा संध्या पूजन करके आऊँ, तब तक आप लोग के लिए चाय भिजवाता हूँ। दोनों भले आदमियों ने कहा, उनके लौट आने पर साथ ही चाय पियेंगे। इस बीच वे लोग जरा नदी किनारे टहलने जाएंगे। जरा देर बाद ही अतसी ने आकर बैठक खाने से घर के अंदर खुलने वाले दरवाजे से एक बार सावधानी से झांक कर कमरे में प्रवेश किया। आओ आओ बेटी, अच्छी तो हो आप, मजे में है ना काका बाबू? गोपाल नगर से आ रहे हैं। नहीं बेटी, मैं तो गोपाल नगर गया ही नहीं, रानाघाट के उसी होटल में फिर काम करने लगा हूँ। उन लोगों ने मुझे बुलाकर बहाल किया। करेंगे नहीं, आप जैसा आदमी उन्हें मिलेगा कहाँ? इस बार मुझे कुछ सिखाते जाइए काका बाबू, हमेशा आपका नाम लेती रहूंगी। यह हाथ पकड़कर सिखलाने की चीज़ है बेटी, सिर्फ कह देने से नहीं बनेगी, करके दिखा देना होगा। इसकी सुविधा कहाँ होगा? इससे पहले भी मैंने ये बात तुमसे कही थी।
कल मैं आपके घर आऊंगी, टेम्पी से कह दीजिएगा। उसे साथ क्यों नहीं लाए? उसे ले आइएगा, वह भी रात को यहीं खाना खाएगी। अतसी थोड़ी देर बाद ही चली गई, क्योंकि घर के बाहर वाले रास्ते में दोनों आगंतुकों के आने की आहट मिली। अगले दिन सवेरे टेम्पी की मां आंगन में झाड़ू लगा रही थी, तभी अतसी ने घर के सहन वाले मचान के नीचे से पुकारा, टेम्पी, ओ टेम्पी। टेम्पी की मां झटपट झाड़ू फेंक कर वहां जा पहुंची। गांव के जमींदार की लड़की अतसी गांव में किसी के घर ज्यादा आती जाती नहीं है, लेकिन उसके जैसे गरीब के घर उसका आना जाना सौभाग्य की बात है और अभिमान के साथ लोगों से कहने की भी बात है। उसने हंसकर कहा, टेम्पी बर्तन लेकर तालाब गई है, आओ बैठो बेटी। काका बाबू कहाँ हैं? यद्यपि कल रात हजारी ने अतसी के यहाँ डट कर खाना खाया था, लेकिन आज तीन कोस रास्ता पैदल चलकर रानाघाट जाएगा, इसलिए एक बड़ी कटोरी में चावल का भूंजा लेकर नमक मिर्च के साथ पीछे के दरवाजे पर बैठकर चबा रहा था। अतसी कहीं इधर आ जाए और उसका भूंजा खाना देख ले, इस डर से उसने कटोरे को कपड़े में छिपा लिया। अतसी ने आकर कहा, काका बाबू किधर बैठे हैं? आ, बड़े मौके पर उसने चावल के भूंजे का कटोरा छिपा दिया था। अतसी तो उसे राक्षस समझती, रात को उतना डटकर खाने के बाद सवेरे होते ना होते। अरे अरे आओ बेटी, इतनी सवेरे सवेरे कैसे? बाबा ने कहा कि आप दोपहर को हमारे यहाँ आइएगा। नहीं बेटी, मैं तो अभी रानाघाट जा रहा हूँ, छुट्टी नहीं। और कल रात को जितना खाना खाया उससे, तब टेम्पी और काकी आएंगी, उनका न्योता है। मैं उन लोगों से कहे जाती हूँ। कहकर अतसी चबूतरे पर चढ़ गई और खुद ही एक पीड़ा लेकर बैठ गई। यह देखकर हजारी घबराया। एक तो समय नहीं, दस बजे से पहले होटल में पहुंचकर उसे रसोई चढ़ानी है। एक कटोरा चावल का भूंजा चबाने में भी तो समय लगेगा। अभागी लड़की ने सब चौपट कर दिया। कटोरे को छिपाकर कब तक बैठा रहा जा सकता है? अतसी ने कहा, काका बाबू अगर आपसे फिर मुलाकात ना हो तो? मुलाकात क्यों नहीं होगी? नहीं मान लीजिए अगर मैं अब से अगर समझ गया बेटी, अच्छा तो है, खुशी की बात है। यह तो जानती हूँ आप लोग मुझे घर से खदेड़ सके तो रक्षा हो। माँ भी यही कहती है, बाबा भी यही कहती है। खैर वह तो जो होगा सो होता रहेगा, मैं उस कारण आपको रोकने को नहीं कहती। असल में मैंने जो आपको रुपए देने का वादा किया था, सोचती हूँ उन्हें आज आपको दे दूं। अगर कहें तो अभी ले आऊं, मेरे मन का बोझ कम हो जाए। उसके बाद आप लोग जहां जी चाहे मुझे विदा कर दीजिए। यह क्या बेटी, तुम्हें विदा कोई नहीं कर रहा, ऐसी बात नहीं बोलते। लेकिन तुम क्या रुपए देकर ही मानोगी? जब मैंने कहा था तो आपने क्या सोचा था? काका बाबू की झूठ कह रही हूँ? नहीं, ऐसा तो नहीं सोचा। अच्छा मान लो ऐसा भी तो हो सकता है कि होटल खोलने पर मुझे घाटा हो जाए, तब मैं तुम्हारे रुपए वापस नहीं कर सकूंगा। मैं तो कह चुकी हूँ, नहीं भी दे सके तो क्या, आप बैठिए, मैं रुपए लेकर आती हूँ। अतसी आधा घंटे के अंदर वापस आई और बड़ी सावधानी से आंचल की गांठ खोलकर दो सौ रुपये के खुदरा नोट गिनकर देती हुई बोली, ये रहे रुपए और इन्हें लौटाने की जरूरत नहीं। इन रुपयों से टेम्पी की शादी कर दीजिएगा। अब मैं चलूँ, छिप कर आई हूँ, बाबा अभी ढूंढेंगे।
रानाघाट जाते हुए रास्ते हजारी अनमना बना रहा। अच्छी बड़ी अच्छी लड़की है, भगवान उसका भला करे। उसका मन कहता है उसके हाथों से जो रुपये आए हैं उन रुपयों से रोजगार करने पर नुकसान नहीं। स्वयं लक्ष्मी मानो आकर उसके हाथों में रुपए थमा गई है। होटल में पहुंचकर उसने देखा बंसी ठाकुर चूल्हे पर दाल चढ़ाकर अकेला बैठा है। उसे देखकर बंसी ने कहा, अरे आओ हजारी भैया, बड़ी देर कर दी, बड़े देख पर भात चढ़ा है, दो एक आध दम चलेगा? क्यों नहीं, तुम तैयार करो, दम चलेगा। और थोड़ी देर बाद गांजे की चिलम हजारी के हाथ में थमाकर बंसी ने कहा, एक बड़े काम का बयाना आया है, लोगे? आंदुल के घोष लोगों के यहाँ रास होगा, सात दिन के ठेके का काम है, बूंदी संदेश यही सब बनाना है, दो रुपया रोज और खाना पीना मिलेगा। हजारी, बंसी तुमसे एक बात कहूँ, रानाघाट के बाजार में होटल खोल रहा हूँ, यह बात किसी को बताना मत, तुम भी मेरे होटल में साथ चलना। बंशी को लगा जैसे उसने ठीक से बात सुनी नहीं। अवाक होकर उसकी ओर देखता हुआ बोला, होटल खोलोगे तुम? हाँ हाँ, मैं नहीं तो और कौन, तुम्हारा समधी। बंसी, क्या पागलों की तरह बकते हो हजारी भैया, चिल्लम रख दो, अब दम ना लगाना। रेल बाजार में होटल खोलने में कितने रुपए लगते हैं जानते हो? तुम्हारा क्या ख्याल है, कितने रुपए लगेंगे? पाँच सौ रुपये से कम में तो काम ना होगा। चार सौ से काम नहीं चलेगा? किसी तरह चल तो जाएगा, फिर भी चार सौ रुपये भी तुम्हें कौन? जवाब में फेटे की गांठ खुलकर बंसी को नोटों की गड्डी दिखाता हुआ हजारी बोला, यह देख रहे हो, इनमें दो सौ रुपये है, इंतजाम करके लाया हूँ। अब कमर बांध कर जुट जाओ, अगर जी जान से काम को चला सको तो उसमें तुम्हारा भी हिस्सा रहेगा, मैं तुम्हें धोखा नहीं दूंगा। आज इसे घर ढूंढना शुरू कर दो, किराया पंद्रह रुपये तक दूंगा, दो सौ रुपये का और का भी इंतजाम है। बंसी ठाकुर के मुंह से यह अस्पष्ट आवाज करता हुआ बोला, बड़ा अच्छा है मेरे मालिक हजारी भैया, आओ तुम्हें गोद में लेकर नाचूं। एक ही हथियार में बेचू चक्रवर्ती भद, पद्दो दीदी वध, जदू बड़ूजे भद। अच्छा चुप चुप, चलो। छुट्टी के बाद दोनों मिलकर ढूंढेंगे। तंबाकू की दुकान के पास वाले उस मकान का किराया नौ रुपये मांगता है, जगह अच्छी है। अच्छा बाजार कैसा जा रहा है बंसी? बाजार ठीक है, नया आलू सस्ता हो जाने से और सुविधा है, नया आलू आ ही चला, लेकिन मछली अभी भी महंगी है। मकान ठीक कर लेने के बाद सामान का एक फर्द तैयार कर लिया जाए, बर्तन बासन, बाल्टी, मटके, सिल लोड़ा, हंसिया। आज तो मिठाई खिलाओ हजारी भैया, कसम से तुमने मर्द का काम किया है। अच्छा यह बताओ कि रुपए मिले कहाँ से? फिर बताऊंगा, उसके लिए बहुत वक्त है, अभी तो पहले का काम पहले करो। अचानक पद्दो मेहरी ने रसोई घर में आकर कहा, वाह वाह, यहाँ दोनों बैठे गप्पे मार रहे हैं और उधर ना मछली का ठिकाना ना तरकारी का, अभी खाने वाले आने लगेंगे। तभी गोबरा ने हाँक लगाई, थर्ड क्लास एक थाली। पद्दो मेहरी ने कहा, लो आ तो गया और अभी इधर मछली तक कटी नहीं, उसी के साथ भात दे दिया जाए। गांजे के धुएं से तो रसोई घर भरा हुआ है, सबको भगाना होगा तब जाकर होटल चलेगा। मालिक को खाने पीने से कोई काम ही नहीं, इसी से तो सारे मुफ्तखोर, कामचोर, गांजाखोर ने यहाँ जमा करके हाथ में करछुल सड़सी थाम रखी है।
बंसी ठाकुर ने कहा, नाराज क्यों होती हो पद्दो दीदी? कल रात वाली बासी मछली मैंने तल रखी है। थर्ड क्लास के जो ग्राहक जल्दी खाना खाते हैं वे तो हमेशा से वही खाते आ रहे हैं। हजारी ने बंसी की ओर देखकर कहा, नहीं बंसी, दही ला दो तो अच्छा है, बासी मछली मत देना, उससे बदनामी होती है, रहने दो। तब तो दही के पैसे तुम ही देना ठाकुर, होटल से नहीं दिया जाएगा। बंसी ठाकुर अकेला क्या क्या करेगा? पद्दो मैरी ने कहा। हजारी चुप रह गया। होटल से छुट्टी मिलने के बाद चूर्णी जाने के रास्ते में हजारी राधावल्लभ तले जाकर बार बार प्रणाम करता गया। राधावल्लभ देवता ने जैसे इतने दिनों के बाद आंखें उठाकर देखा है। अपने प्रिय पेड़ के नीचे बैठकर हजारी जाने कितना क्या सोचने लगा। अस्सी रुपए दे गई, अपने घर से रुपए लाकर दे गई। शायद अभी वह होटल खोलने में देर करता, लेकिन अब देरी नहीं की जा सकती। उसने अतसी बेटी से वादा किया है और वादा पूरा करना है। उसे रानाघाट अच्छा लगता है, सिर्फ बेचू बाबू का होटल ही है, एक ऐसी जगह जहां उसका मिजाज ठीक रहता है। उसे लगता है कि जीवन शांतिपूर्वक बीत रहा है। इस रानाघाट को छोड़कर वह कहीं नहीं जा सकेगा। होटल यहीं खोलेगा, दूसरी जगह नहीं। तीसरे पहर वह कुसुम के घर गया। कुसुम ने कहा, आज आए, आइए बैठिए। हजारी ने हंसते हुए कहा, तुम्हें एक चीज रखनी होगी बेटी। क्या? हजारी ने धोती के फैटे से दो सौ रुपये के नोट निकाल कर कहा, रख लो। ये रुपए कहाँ पाए? भगवान ने दिए। इतने दिनों के बाद होटल खोलने के लिए पूंजी जुटा दी। दो सौ रुपये और और दो सौ रुपये तुम्हारे। सोचता हूँ अगले ही महीने से होटल खोल दूँ। ताई जी, ये रुपए किसने दिए? यह तो बताया नहीं। तुम्हारी ही तरह एक दूसरी बेटी ने। मैं उसे नहीं पहचानती। मेरे गांव के बाबू की बेटी अतसी। फिर किसी दिन सारी बातें बताऊंगा। दिन ढल रहा है, मैं जाकर देख चढ़ाऊं। अभी ये रुपए रख लो। होटल पहुंचकर उसने बंशी से कहा, अपने भांजे को छुट्टी लिखकर बुला लो, वह गद्दी पर बैठेगा। लिखने पढ़ने का काम तो मुझसे या तुमसे होगा नहीं। बंसी ने कहा, वह तो बैठा ही है हजारी भैया, मैं आज ही लिखे देता हूँ और घर भी मैं देख आया हूँ। तंबाकू की दुकान के पास वाला मकान अच्छा है, उसी को ले लो और दुर्गा का नाम लेकर जुट जाओ। दो दिनों के बाद एक दिन सवेरे पद्दो मेहरी ने कहा, ओ ठाकुर सुन लो, आज छुट्टी के बाद कहीं नहीं जाना। आज शाम को सत्यनारायण की कथा होगी। ग्राहकों से भी खाना देते वक्त कह देना कि वे लोग शाम को आएं और तुम लोग खा पीकर मेरे साथ सत्यनारायण का बाजार करने चलोगे। बंशी ठाकुर हजारी की ओर देखकर हंसा, बेशक पद्दो मेहरी के चले जाने के बाद, क्योंकि बात यह है कि ये जो सत्यनारायण की पूजा है यह भी होटल का एक रोजगार है। जो लोग मासिक ग्राहक के हिसाब से खाते हैं उनसे पूजा के नाम पर चंदा या प्रणामी ली जाती है।
बंशी और हजारी का ख्याल है कि जो रुपया इकट्ठा होता है वह सारा पूजा में खर्च नहीं होता। इसके अलावा जो लोग रोज नगद दाम देकर खाना खाते हैं, सत्यनारायण के प्रसाद का लोभ दिखाकर उन्हें रात को बुलाने की भी कोशिश की जाती है, क्योंकि बहुत से ऐसे ग्राहक हैं जो सिर्फ एक ही वक्त होटल में खाना खाते हैं, दोनों वक्त नहीं आते। बंसी ठाकुर खाना परोसने के समय मीठी हंसी हंसकर हर खुदरा ग्राहक से कहने लगा, बाबू साहब शाम को होटल में सत्यनारायण की कथा होगी, रात में आइएगा, जरूर आइएगा। बाहर गद्दी घर में बेचू चक्रवर्ती भी ग्राहकों से ठीक इसी तरह की बातें कहने लगा। बंसी ठाकुर ने अकेले में हजारी से कहा, सब धोखाधड़ी का काम है। केले के पत्ते पर एक चम्मच गुड़ आटे की पंजरी और उस पर दो बताशी, इसी का नाम है सत्यनारायण का प्रसाद, चमार कहेंगे। शाम को पूर्ण भट्टाचार्य सत्यनारायण की पूजा करने आए। बर्तन वाले कमरे में सत्यनारायण का आसन डाला गया। होटल के दो नौकर घड़ी और कांसा पीट रहे थे। पद्दो मेहरी बार बार शंख को फूंक मार रही थी और बेशक किसी हद तक ग्राहकों को आकर्षित करने की नीयत से। स्टेशन पर जो नौकर हिंदू होटल हिंदू होटल कहकर चिल्लाया करता है, उससे भी कह दिया गया कि वह हर एक यात्री से कह रहा है, आइए बाबू आइए, आज होटल में सत्यनारायण का प्रसाद बट रहा है, खाने की खूब सुविधा है, आइए बाबू। और जो लोग नगद नगद देकर खाते हैं वे सोच रहे हैं दूसरे होटल में भी तो पैसा देकर ही खाना है। जब सत्यनारायण का प्रसाद खाते में मिल रहा है तो बेचू चक्रवर्ती के होटल में ही क्यों ना खाया जाए। और नतीजा यह हुआ कि जो लोग जदू बाडूजी के होटल में नगद दाम देकर खाते हैं उनमें से भी बहुत से लोग इस होटल में आ जाते हैं। इधर नगद ग्राहकों के लिए यह इंतजाम है कि उन्हें भोजन के साथ प्रसाद दिया जाएगा, यानी वे टिकट खरीदकर भात खाने के लिए अंदर आएंगे तब, नहीं तो कहीं वे प्रसाद खाकर ही चलते बने तो। मासिक ग्राहक के लिए ग्राहकों के लिए दूसरा इंतजाम है। उन्हें चंद उन्होंने चंदा दिया है, इसलिए उनकी खास खातिरदारी भी जरूरी है। पूजा खत्म हो जाने पर उन सबको एक जगह बैठाकर प्रसाद दिया गया। बेचू चक्रवर्ती खुद उनमें से एक एक के पास जाकर पूछने लगे कि वे थोड़ा और लेंगे। उधर जब मासिक ग्राहकों में प्रसाद बांटा जा रहा था तभी हजारी ने देखा कि सड़क पर खड़े होकर यतीन मजुमदार मुंह फुलाए उसी होटल की ओर देख रहा है। वही यतीन। हजारी को लगा इस आदमी की हालत और खराब हो गई है, भूख के चलते चेहरा सूख सा गया। उसने पुकार कर कहा, अरे यतीन बाबू कैसे हैं? यतीन मजुमदार ने अवाक होकर कहा, कौन हजारी हो क्या? तुम कब आए यहाँ? लंबी कहानी है, कभी कहूंगा, आइए ना आइए। यतीन थोड़ा आगा पीछा करके रसोई घर के पास वाले बेड़े से लगे दरवाजे से होटल में घुसकर रसोई घर के दरवाजे पर आ खड़ा हुआ। हजारी ने देखा कि उसके पैर में जूते नहीं, बदन पर एक बहुत मैली चादर है, धोती भी वैसी है। वह पहले से ज़्यादा बीमार जैसा हो गया। उसकी आंखों और उसके चेहरों पर दरिद्रता और अभाव की बहुत स्पष्ट छाप है। यतीन सूखी हंसी हंसकर बोला, अरे तुम्हारे यहाँ तो आज शायद सत्यनारायण की कथा हो रही है, पहले मैंने भी तो कितनी बार यहाँ आकर प्रसाद खाया है।
खाएंगे क्यों नहीं, आप तो बारह महीने के बंधे ग्राहक थे, आइए प्रसाद खाते जाइए। यतिन ने भलमानसी दिखाते हुए कहा, नहीं नहीं रहने दो। हजारी ने एक बार इधर उधर ताक कर देखा, कोई नहीं है। सब लोग खाने के कमरे में मासिक ग्राहकों का आदर सत्कार करने में लगे थे। उसने केले का पत्ता बिछाकर यतिन को बैठाया और पास के बर्तन वाले घर में से एक बड़े कटोरे में सत्यनारायण का प्रसाद और एक मुट्ठी बताशा, दो पके केले लाकर यतिन के पत्ते में देता हुआ बोला, थोड़ा प्रसाद खा लीजिए। यतिन बिना कुछ कहे सुने पंजरी के साथ केले को मल मल कर जिस तरह गटकने लगा, उसे देखकर हजारी को लगा कि वह सचमुच बहुत भूखा था। शायद सवेरे से उसने कुछ नहीं खाया था। तीन चार कौर में वह सारी पंजरी साफ कर गया। हजारी ने पूछा, थोड़ा और लीजिएगा? नहीं नहीं रहने दो, और क्यों? हजारी ने एक और कटोरा पंजरी लाकर उसके पत्ते में डाल दी। यतिन के आंख मुंह पर चमक आ गई। वह भी आधा ही खा पाया था कि पद्दो मैरी रसोई घर के दरवाजे पर आकर हजारी से कुछ कहने जा रही थी, लेकिन बड़ी तेजी से यतिन मजुमदार को कौर निकलते देखकर अचानक ठुमक गई। इसने कहा, यह कौन है? हजारी ने हंसकर कहा, ये तो यतिन बाबू हैं, पहचान नहीं रही हो पद्दो दीदी, हम लोगों के पुराने ग्राहक रास्ते से जा रहे थे तो मैंने कहा कि आज पूजा का दिन है, थोड़ा प्रसाद खाते जाइए। पद्दो मेरी अच्छा कहकर मासिक ग्राहकों के खाने वाले कमरे में जा घुसी। यतिन पद्दो मेहरी से कोई बात कहने जा रहा था, लेकिन उसे मौका नहीं मिला। खाना खत्म करके वह एक लोटा पानी मांगकर पीने के बाद चोर की तरह खिड़की दरवाजे से बाहर निकल गया। थोड़ी देर बाद ही गोबरा ने आकर कहा, ठाकुर तुम्हें मालिक बुला रहे हैं। हजारी समझ गया कि मालिक ने किस लिए बुला भेजा है। जाकर उसने देखा कि उसका अनुमान भी सच था, क्योंकि पद्दो मेहरी नाक बहुत चढ़ाए गद्दी घर में बेचू चक्रवर्ती के सामने खड़ी थी। बेचू चक्रवर्ती ने कहा, हजारी तुम यतीन को होटल में बुलाकर प्रसाद खिला रहे थे? पद्दो मेहरी ने हाथ भांज कर कहा, और खिलाना भी ऐसा वैसा नहीं, कटोरा भर भर कर पंजरी दी थी उसके पत्ते पर। यह तो उसे छिपाकर खिलाना चाहता था, लेकिन धर्म का ढोल हवा से डोलता है। उसी समय मैं देखने के लिए जा पहुंची कि बड़ा देग उतरा या नहीं। मुझे देखकर हजारी ने विनयपूर्वक कहा, बाबू सत्यनारायण का प्रसाद था, इसी से दिया था, हम लोगों के पुराने ग्राहक जो ठहरे। बेचू चक्रवर्ती ने दांत किटकिटाकर कहा, पुराना ग्राहक, बड़े आए पुराने ग्राहक वाले। होटल का एक मुट्ठी रुपया धोखा देकर बचा गया। भारी ग्राहक है हमारा, चार महीने तक बिना पैसे दिए खा गया, हाथ उठाकर अछन्नी तक नहीं दी। एक नंबर का चोर कहीं का ग्राहक। किसके हुक्म से तुमने उसे होटल में घुसने दिया?
पद्दो मैरी ने कहा, मैं कुछ कहूँ तो पद्दो बड़ी बुरी है। यह हजारी ठाकुर क्या कुछ कम शैतान है बाबू? सारी बातें तो आप जानते नहीं, सब कुछ आप तक पहुंचाना मुझे अच्छा भी नहीं लगता। लुका छिपाकर होटल का आधा सामान तो चला जाता है इसके यार बक्सी के घर में। यतीन ठाकुर उसका यार है, समझे ना आप? जब किसी को बहाल करते हैं तब तो मैं नहीं होती, लेकिन हाथों हाथ चोरी पकड़ने के लिए मैं ना रहूं तो काम भी ना चले। देख लीजिएगा, अगर होटल में फिर चोरी चकारी ना हुई तो मेरा नाम। बेचू चक्रवर्ती ने कहा, हजारी ठाकुर, यह तुम्हारा होटल नहीं है कि यहाँ जो मर्जी होगी वही करोगे। अपनी मर्जी से काम करने से यहाँ नहीं चलेगा, समझ लो। तुम पर आठ आना जुर्माना हुआ। हजारी ने कहा, ठीक है बाबू, अगर आप यही ठीक समझते हैं तो करिए जुर्माना, लेकिन यतीन बाबू ना मेरे यार है ना और कुछ। उनके साथ इसी होटल में मेरी जान पहचान हुई। कितने ही दिनों तो मैंने उन्हें देखा भी नहीं था। पद्दो दीदी बहुत सी झूठी बातें आपसे लगाती बजाती रहती है। मैं अगले महीने से आपके यहाँ काम नहीं करूँगा। इस बात पर पद्दो मैरी ने उपद्रव खड़ा कर दिया। हाथ पैर फटकारती हुई चिल्लाने लगी, लगाती बजाती है, तुम्हारे नाम लगाती बजाती है। अरे बड़े तुम लगाने बजाने लायक आदमी हो, इसी से पद्दो तुम्हारे नाम लगाती बजाती फिरती है। तुम्हारे जैसे आदमी को मैं कुछ समझती ही नहीं, यह अच्छी तरह से जान लो ठाकुर। जाओ ना तुम आज ही चले जाओ, अगले महीने में क्यों, अपना हिसाब किताब लेकर आज ही चले जाओ। तुम्हारे जैसे ठाकुर रेल बाजार में बीसियों मिल जाएंगे। चुप रहो पद्दो, चुप रहो, बेचू चक्रवर्ती ने कहा। ग्राहक लोग आ जा रहे हैं, ये सब बातें अभी रहने दो, बाद में होगी। अच्छा अभी तुम जाओ ठाकुर। बहुत रात बीते होटल का काम खत्म हुआ। सोते वक्त हजारी ने बंसी से कहा, देखो ना पद्दो दीदी ने मेरा कैसा अपमान किया, तुम भी छोड़ो, चलो हम दोनों निकल चले। और एक बात सुनो बंसी, इस होटल से जाने कैसी एक माया बन गई है मन में। मुंह से तो जाने जाने की बात कहता हूँ, लेकिन जाने को मन तैयार नहीं होता। मैं और तुम यहाँ कितने दिनों से हैं, जरा सोच कर देखो तो। यही जैसे अपना घर बार हो गया हो, है कि नहीं? लेकिन इन लोगों ने खास करके पद्दो दीदी ने यहाँ टिकने नहीं दिया। इस बार मैं सचमुच चला जाऊंगा। बंसी ने पूछा, यतीन को तुमने बुला कर दिया था या वह खुद आया था? मैंने बुलाया था, उसकी हालत खराब हो गई, आजकल खाना तक नहीं मिलता, इसी से बुला लिया कि आखिर पुराना ग्राहक है। कितने ही तो लोग खा रहे हैं, अगर थोड़ी पंजरी खा ले, यही क्या मेरा कसूर है?